पूरी तरह से तयार है भारत लेकिन IPL 2022 के मेगा उक्संस पर आ गई है बहुती बड़ी आफ़जिया नमस्कार आप देख रहें क्रिकेट इंडिया उडेली क्रिकेट के एक और नए एपिसोड में आप सभी लोगों का स्वागत है आज तारीक हो चुगी है 13 नमबर 2020 और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज दिन पर की क्रिकेट से जुड़ी सभी टोप खबरों के बारे में जहां पर एक तरह भारत और निजिलैंड के बीच होने वाली T20 और टेस्ट सिरीज के रिगार्डिंग आप सभी भारते क्र के लिए बिचिस्याई ओफिसियल्स की तरफ से दो तीन बड़े बड़े अफडेट्स निकल कर आ रहे हैं वही दूसरी तरफ IPL 2022 के मेगा उक्सन से पहले बिचिस्याई बहुत ही बड़ी मुझीवत वेफस गया है उसके अलावा भी यहां पर क्रिकेट से जुड़ी हुई काफी सारी बड़ी बड़ी खबरे निकल कर आ रहे हैं और इस वीडियो में हम इन सभी खबरों को वन बाई वन पूरी तरह से एनलैसिस करने वाले हैं इसलिए आप इस वीडियो को अंतक जरूर देखते रहे हैं इस वीडियो को लाइक और सेर जरूर कर दीजिए हर एक छोटा बड़ा अपडेट पूरे इंटरनेट पर सबसे पहले पाना चाहते हैं तो वी वीडियो के कमेंट बॉक्स में दिये गए लिंक से फटा फट हमारे टेलीग्राम चैनल को जिरूर जोएन कर लेजिए तो चलिए बिना समय गवाई अब हम बात करते हैं दिन बरग अगाज यहाँ पर तीन मैचों की टेस्ट सिरीज के साथ होगा बाद में यहाँ पर दो मैचों की टेस्ट सिरीज होने वाली लेकिन इस दोरे की शुरूबात से पहले बिशिश याई की दरफ से आप सबी भारतिये गिर्येट फैंस के लिए दो-तीन बड़े-बडे अफड यहां पर निकल करा रहा है। सम्भालते हुए नजर आने वाले हैं वही दूसरी तरफ चेतेश्वर पुजारा को यहां पर भारती टीम का वाइस क्याप्टन बनाए गया है टीम के बोलिंग डिपार्टमेंट में भी हमें काफी सारे बड़े बड़े चेंजीज देखने को मिले है जहां पर जस्पीद यहां पर केस भारत को भारती टीम में सामिल क्या गया है पूरी टीम यहां पर बदल गई है पूरी एक्स्प्लोड वीडियो हमने अपनी यूटूब चैनल पर अप्लोड कर दिया आप उस वीडियो को जरूर देख लीजिए उसके बाद हम बात करते हैं अगले अपडेट क को मिलेगा और वही फाइनली यहां पर भारत और निजिलेंड के बीच होने वाली टीट्वेंटी सीरीज के लिए टिकेट्स की बुकिंग स्टार्ट हो गई जिया ओडियंस को यहां पर अलाव किया गया है फर्स टीट्वेंटी मैच में हमें 100% ओडियंस देखने को मिलेग है वही सेकिंड और 30-20 मैच में हमें 50% ओडियंस देखने को मिलेगी तो भी टिकेट्स की बुकिंग यहां पर उनलाइन शुरू हो गई है आप विचिसाई की वेबसाइट पर विजिट करके टिकेट्स को बुक कर सकते हैं लेकिन आपके लिए यहां पर काफी सारी नही नह 17 टेस्ट कराना होगा उसके रिपोर्ट वहां पर ग्राउंड के एंट्री से पहले दिखाने होगी और यहां पर ओर भी काफी सारी गाइडलाइन्स है जो आपको विचिसाई की वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगी उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर के तो यह आ रही है केट का महा संग्राम यानि वीवो आईपील 2022 के रिगार्डिंग जी हां विचिसाई फिलाल पूरी तरह से जोरो सोरो से आईपील 2022 की तयारे में जूटी ही कि बाई दो नई टीमें आईपील में है हमताबाद और लखनों की टीम आईपील में खेलने वाली है 10 टी स्टेटमेंट हमें देखने को मिला वाई स्टेटमेंट जो है वो कुछ ऐसा है कि यहां पर आईपील 2022 के मेगा उक्षांस को थोड़ा सा और ज्यादा पोस्पोन किया जाएगा जी हाप सभी लोगों को बिलकुल अची तरह से पता है कि आईपील 2022 की मेगा उक्षांस देख देखने को मिलेगा यहां पर पर्स के उपर भी काम करना है बजट के उपर भी काम करना है खिलाड़ू की मैनेजमेंट भी करनी है क्योंकि आप सभी को पताएगी मेगा उक्षांस की मेगा उक्षांस में एक बहुत ही बड़ा डिले देखने को मिल सकता और वे तिल नाव ज का पूरा का पूरा का रोका रखाल आधिकारिक तोर पर यह है कर चुक साल 2022 का एसिया कप अमें पाकिस्तान के देखने को मिलने वाला है और यहां पर जो लेटेस्ट अप्डेट उसके मुदाभी कैसा बताया जा रहा है भारत पाकिस्तान स्री लंका और बंगलादेश इन चाल टीम होने यहां पर डारेक्ट क्वैलिफाइब कर लिए अपने क्वैलिफायर मैच खेलेंगे इसके बाद यहां पर टीमेफिक्स हो जाएंगी देट्स के बारे में हम यहां पर बात करते हैं तो तिल नाव जो लेटेस्ट अपडेट्स उनके मुताबिक ऐसा बता है जा रहे हैं साल के मीड में हमें जिहां जून मंत के मीड से हमें एशिया कव 2022 की स्रीलंका में सुरुवात होती हुई दिखाई देने वाली है और जुलाइ मंत के फर्स्ट वीक में हमें एशिया कव 2022 का फाइनल महा मुकाबला देखने को मिलने वाला है उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की तो यह खबर निकल करा रही है IPL 2022 के रिगार्डिंगी Royal Challengers Bangalore की टीम को लेकर जिहां विराट कोली ने अधिकारिक तोर पर कंफर्म कर दाए कि T20 फोर्मेट की आगे हो कप्तानी नई करने वाले जिसके चलते अगली सीजन के लिए Royal Challengers Bangalore की टीम ने नई कप्तान को खोजना शुरू कर दिया है और फाइनली यहांपर RCB की तरफ चाह में हिंट भी देखने को मिला है नई कप्तान को लेकर और वह इनके नए कप्तान हो सकते हैं स्रेश सहयर क्योंकि स्रेश सहयर ने यहांपर जैसे वो टीम के साथ जुडेंगे तो भी उनको यहाँ पर टीम का नया कफ्तान गोशित कर दिया जाएगा उसके बाद हम बात करते हैं अगली कबर की तो यह कबर निकल कर आ रही है भारतिय टीम के प्रोव हेड कोच रवी सास्त्री को लेकर जिया रवी सास्त्री ने भारतिय टीम की जुडिज के खतम होने के बाद यहाँ पर बहुत EBD स्टेटमेंट जारेगी जापर एक प्रेस कोंफ्रेंस के दुरान उन्हें T20 World Cup 2021 के लिए भारतिय टीम के स्कोट्स के रिगार्डिंग सवाल पूछा गया तो भी उन्होंने यहाँ पर बिल्कुल clean and clearly बोला कि भी हम यहाँ पर playing 11 के लिए selection कर सकते लेगी जो playing 15 का selection है वो BCCI की selection committee ने किया उसमें यहाँ पर coach और कप्तान का किसी विड़ा कोई भी दोस ने कि कोन की लाड़ी अंदर है कोन की लाड़ी बार है यह जो जितने भी decisions लि किस क्रिकेट से जुड़ी सभी टोफ खबरे इन सभी कपर आपके क्या opinion सभी comment box में जरूर देना आपने राए खलाल किस वीडियो में बसी तना ही ज्यादा information के लिए भी subscribe किसे cricket India thanks for watching